तो चारधाम यात्रा को लेकर सरकार का बड़ा फैसला उतराखन सरकार ने मंत्रियों को धामों का प्रभारी बनायाख है स्वास्त मंत्री धंसिंग रावत की ओर से कहा गयाख है कि केदारनाथ धाम में केबल उतने ही लोग जाएंगे जितने ठहर सकते हैं व्यावस्तान ना होने पर रोका भी जा सकता कि इबी साफ्या गयाख है तो लोगों की संख्या ज्यादा आख है ये एक अच्छी बात भी है उतराकन के लिए कि बड़ी संख्या में लोग पहुँचें हैं कि दारनाथ धाम में आने के लिए उतने ही लोगों के इंट्री दी जाएगी जितने लोग वहां ठहर सकते हैं हो सकता है कि ज्यादा संख्या में लोग पहुँचें उन्हें रोक भी दिया जाए जाएं यात्री जाएंगे जितने वहां पर रुखने की ब्रॉख्या है कि दो साल कोविट के कारण यात्रा भात हम और इस वार लाग को यात्री वहार है अभी तक केदानाथ में लगबागा पौने दो लाग से जादा याथ जाए तो आप काफी नियंतर हो गया है कि लोग तो रात में कोई दिकर का समय निकर लागा है चले खबर पर ज्यादवाची तो जानकारी के लिए हमारे समधाता नासिर हुसेन फोन लाइन पर खें नासिर लोगों की संख्या को देखते हुए लगातार सरकार फैसले ले रखी है अब धन सिंग रावत को हमने सुना जिनका कहना के कि उतने ही लोगों को मंजूरी दे जाएगी जितने ठहर सकते हैं कि अब दुखर चारदा मेरा सरूवित कि आए आए वाहासे निद्धेश दिया गए हैं सको इसों पर खेंडा मेरा, उसको इस तरीके से नासिकर ना करना पड़े और जो क्रैजरलिक हैं हो रही है कई बीमार लोग भी पहुंच रहे हैं और कोई बीमार है तो सभी समय पर इलाज में सके तमाम सोविधाय में सके इसको लेकर के अब राज्य सरकार ने क्योंकि जो जो जंसिंग रावत मंत्री हैं शिक्षा और स्वास मंत्री उनको मानिटरिंग के लिए परिदेख्शक बनाय कि नासिर जो हैल्थ एडवाइजरी जारी कि गए उसमें क्या कहा गया के जो लोग बीमार है या जो एसी सितिन हैं जो चारदा म्यातरा नहीं कर सकते हैं उनको आगे नहीं जाना ते फिटनेस का सेटिटिट आ उनको लेना होगा और तभी वागे चारदा म्यातरा के लिए जा सकेंगे जो गंबीर वीमारी से गरस्ता स्रफ वह वहत्ती नहीं जा पाएंगे बाकि लोग यातरा कर सकते हैं जे तो हैल्थ एडवाइजरी जारी कि गए खेसाथी पंजीकरन को लेकर भी नासिर कह दिया गया कि जिनका पंजीकरन होगा केबल हो आ सकते हैं अगर नहीं लेकिन लोगों का पंजीकरन होगा वही जारदा म्यातरा के लिए आके जापाएंगे अन्यता उनको वहीं पर रोप किया जाएगा कि रोजानन निर्धारन किया जाएगा श्रिधालों की संख्या का बिल्कुल आप वहां की जर्दश्चा देखी जा रही है कितने लोग पहुंच गाएं क्योंकि कई रास्तों से लोग अलगर रास्तों से भी पहुंच रहे हैं और जो इस ठानी लोग है वो भी यात्रा कर रहे हैं तो आप तक क्या फैसली सरकार की उप्स लिए गए कि हमार लाइन का भी अभी प्रावधान तो के वेवस्था के लेकिन अगर कोई बिना रेजिस्ट्रेशन के पहुंचा तो उसे रिष्यकेश में रोग दिया जाएगा पहली बात दूत्री बात एडवाइजरी जिद्वारी की गई है उसे लेकर भी कहा गया कि जो लोग पिट है य पूरी वेवस्था को देखेंगे तो सरकार और प्रिष्यासे इन दिनों चारधा म्यात्रा को कामियाब बनाने में जूते खें